हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? Welcome to Shiksha Dham. आज एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे। चैप्टर का नाम है फाइनल अकाउंट। आपके एग्जाम में 15 मार्क्स तक का इसमें से क्वेश्चन आ सकता है, आ सकता है कि डेफिनेटली आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इतने सिंपल वे में करेंगे ना, मजा आने वाला है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, बनाएँगे। तो फुल कॉन्सेप्ट में क्या रहेगा हमारा, तो देखिए हमने सामने क्या लिखा है, सामने लिखा है trading and profit and loss account. यानी ये बहुत बड़ा अकाउंट नहीं बनाया मैंने, तो इसी में ट्रेडिंग भी आएगा और इसी में प्रॉफिट एंड लॉस भी आएगा। तो सर कितने पार्ट में ट्रेडिंग लिखेंगे और कितने पार्ट में प्रॉफिट एंड लॉस लिखेंगे, ये पूछना चैलेंजिंग है कुछ। तो आपका ट्रेडिंग अकाउंट ना हमेशा याद रखना मैक्सिमम टू मैक्सिमम 10 लाइन, आपके रजिस्टर का 10 लाइन। और ये प्रिपेयर करेंगे तो एक और बात आपको ध्यान रखना है, देखो जैसे रजिस्टर के दोनों पेज ऐसे ओपन होते हैं ना, तो जैसे एक साइड आपने बनाना है पी एंड एल और एक साइड आपने बनाना है बैलेंस शीट। ऐसा कभी भी मत करना कि इस साइड में पी एंड एल और इस साइड में बैलेंस शीट बना लो, उससे दिक्कत होगी क्योंकि ये आपस में कनेक्टेड है ना सारा। अगर आप ऐसे रजिस्टर ओपन करके करोगे तो आप फटाफट से मैच कर सकते हो, ठीक है ना। तो जो हमारा चैप्टर नंबर 19 है बुक का, उसके अंदर कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं आपके। आज हम फॉर्मेट देखेंगे विदाउट एडजस्टमेंट और एक क्वेश्चन भी देखेंगे क्या करना है। बेसिकली इसके अंदर बस हमें यह सीखना होता है कि किस आइटम को हमें कहाँ दिखाना है। जैसे कि मान लेते हैं बिल्डिंग, तो आपको पता है बिल्डिंग क्या है, नेचर वाइज एसेट्स है, तो हमें कहाँ दिखाना चाहिए, एसेट्स में दिखाना चाहिए। तो एसेट्स कहाँ है, बैलेंस शीट में है। कैपिटल लाइबिलिटी में चला जाता है तो लाइबिलिटी में दिखाना चाहिए। ऐसे वेजेस वगैरह ये सारी चीजें हैं। तो बस हम इसमें ये सीखेंगे। तो पहले फॉर्मेट है। तो सर ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए मैंने कितने, मेरे हिसाब से मेरा 10 लाइन तो ये बनता है। मैं पहले इसको बांट दूँगा दो टुकड़े में, यानी इससे ऊपर वाला हिस्सा किसके लिए छोड़ा है मैंने बताओ, क्योंकि पहले ट्रेडिंग है, और नीचे वाला हिस्सा किसके लिए है। कुछ टीचर और कुछ बुक के अंदर ऐसा भी कहा जाता है कि आप ट्रेडिंग अलग बनाइए और प्रॉफिट एंड लॉस अलग बनाइए, फर्क कोई भी नहीं पड़ता, ठीक है, वो भी गलत नहीं है। तो आप, हम जो करेंगे सारे क्वेश्चंस हम करेंगे ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस एक कंबाइंड में, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। अलग कुछ, जैसे कुछ बच्चे होते हैं, अरे हमारे सर ने तो ये अलग अलग करके कराया है, तो अलग अलग करके जब करवाएँगे ना वो, तो उसमें ओनली टाइम कंज्यूमिंग है, बात वही है। लेकिन मैक्सिमम केस में यही होगा, आपके बुक में भी इनफैक्ट यही फॉर्मेट है, अलग अलग वाला नहीं है। तो सबसे पहले ट्रेडिंग अकाउंट। अब ट्रेडिंग अकाउंट में क्या क्या चीजें आ सकती है वो, और इसके नीचे क्या है पी एंड एल, और इधर बैलेंस शीट, और ये इसके नीचे कुछ पॉइंट्स लिखा है मैंने, for the year ending. For the year ending का मतलब ये जो ट्रेडिंग अकाउंट बना रहा हूं मैं या profit and loss balance sheet, ये एक साल का बनाया जा रहा है। फॉर द ईयर एंडिंग मतलब साल के अंत का। और लेकिन इसके नीचे देखो लिखा है एज एट, तो ये है इस दिन तक का। पहले इसके नीचे लिखा होता था एज ऑन एज, अब हटा दिया, उसे बोला कि एज एट करो तो ज्यादा बेटर है, ठीक है। अगर एग्जाम में आप ये दोनों लाइन नहीं लिखते, मान लेते हैं दस नंबर का क्वेश्चन आता है, वैसे दस से बारह नंबर का क्वेश्चन आएगा ये एग्जाम में, एक क्वेश्चन, तो अगर मान लेते हैं कि दस का आता है और आपने ये दोनों पॉइंट्स छोड़ दिया गलती से, ये पॉइंट और ये पॉइंट, आपने जल्दबाजी में ऊपर नाम वाम लिखना भूल गए, दो नंबर डिडक्ट हो जाएंगे आपके। और जो मैंने यहाँ पे ये डॉट डॉट लगाया है, आपने डॉट नहीं लगाना। जैसे मान लो इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस है, तो आपने यहाँ लिखना है इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस और इकतीस मार्च दो हज़ार डेट डालना है यहाँ पे, समझ रहे हो बात को। तो मैं सबसे पहले क्या बना देता हूँ, ट्रेडिंग। तो ट्रेडिंग में क्या क्या आ सकता है, सबसे पहले लिखा जाएगा to opening stock, opening stock. मैं यहाँ ये फॉर्मेट समझा रहा हूं आपको, ठीक है। इसके बाद क्या आता है, परचेज। या फिर मैं एक चीज और ट्रिक बता दूं आपको, जब ट्रेडिंग अकाउंट बनाएंगे ना तो दो चीजें तो रहेगी रहेगी, ओपनिंग स्टॉक मैक्सिमम चांसेस मिल जाता है, और एक कैपिटल। कैपिटल भी आपका होगा ही होगा, और कैपिटल सदैव हमेशा इनसाइड में लिखना है। अब एक लॉजिक ये समझना होगा, अंदर क्यों लिखते हैं बाहर क्यों। अंदर उसी आइटम को लिखा जाता है क्योंकि उसके अंदर कुछ ना कुछ चीजें माइनस होगा या फिर प्लस होगा, हो सकता कुछ ना कुछ, या तो माइनस हो या फिर प्लस हो। तो अगर कोई भी चीज हमारी माइनस या प्लस होगी तो उसे हम कहां लिखेंगे, अंदर की साइड। कैपिटल में हमेशा कुछ ना कुछ माइनस प्लस होता है, और कैपिटल में क्या प्रॉफिट एंड लॉस से जो बैलेंस जाता है वो कहां पहुंच जाता है, हमारा कैपिटल के अंदर चला जाता है, तो माइनस प्लस तो होगा ही होगा, ठीक है ना। तो उसी के अकॉर्डिंग रहेगा सारा। तो अब ओपनिंग स्टॉक देख लेते हैं। ओपनिंग स्टॉक के बाद क्या आता है हमारा, परचेज। अब बताइए परचेज कहां लिखे हम, परचेज हमें इनसाइड में लिखना चाहिए। सर क्यों लिखना चाहिए इनसाइड में, क्योंकि यहां पे परचेज रिटर्न शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, लेकिन मैं बोल रहा हूं जो बच्चे ऑनलाइन देख रहे हैं वो सीधा इसे समझ सकते हैं, ये लिखा, ठीक है ना। अब कुछ बच्चे टोटल करने का स्टाइल भी बदल देते हैं, वो सोचते हैं क्या फर्क पड़ता है, आ रहा तो इधर कॉलम में, यहाँ माइनस करके यहाँ लिख देंगे, ये चीज गलत है, गलत है ये चीज। आपने इसका टोटल किया तो इस लाइन के कुछ यहाँ लिख देंगे, वो भी गलत है। आपने कहा लिखना है इस लाइन के टोटल बिल्कुल ये, इससे नीचे नहीं होना चाहिए। जो फॉर्मेट है प्रॉपर, जो स्टैंडर्ड है, जो तरीका है एक। बाकी आंसर तो तब भी आएगा, यहाँ दस लिखो चाहे यहाँ दस लिखो, है ना। इसके बाद क्या आएगा इस साइड में, और भी कुछ खर्चे आएँगे जैसे कि वेजेस, और क्या आ सकता है बताइए डायरेक्ट एक्सपेंस में, कैरेज कह लो या फिर फ्रेट कह लो। और क्या आ सकता है, और आ सकता है हमारा मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस लिख लेते हैं, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, ठीक है ना। और मैं साधारण और सिंपल वर्ड में बोलूँ ना तो फर्स्ट क्लास जिन बच्चों ने देखा है ना उनको अच्छे से पता है कि यहाँ पे क्या लिखा जाता है। वो सारे एक्सपेंसेस लिखे जाते हैं जो कि रिलेट किससे करता है, फैक्ट्री से, डायरेक्ट एक्सपेंस यानी, ठीक है ना। और भी आ सकता है यहाँ पे, जैसे कि ऑक्ट्री आ सकता है, कस्टम ड्यूटी आ सकता है, एक्साइज ड्यूटी आ सकता है, फ्यूल एंड पावर आ सकता है, डीजल आ सकता है। तो मैं लिख नहीं रहा क्योंकि स्पेस की कमी है, स्पेस के हिसाब से पावर भी आएगा, पावर यहीं पे आएगा ना, पावर भी यहीं लिखा जाएगा। बाय साइड में क्या लिखेंगे, बाय साइड में सेल्स, और सेल्स इनसाइड में लिखा जाएगा, और इसमें से क्या माइनस कर देते हैं हम, सेल्स रिटर्न। तो ये तो आपका जाना पहचाना ही अकाउंट है, है कि नहीं, अभी तक तो ये करते आए हैं। और इसमें एक रहता है मेजर पॉइंट बाय साइड में जो मैं लिख रहा हूं वो है, ऐसा क्यों लिखा मैंने इसे अलग मार्कर से, क्योंकि ये आ भी सकता है और नहीं भी। आपको याद होगा कब नहीं आता है, अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन होता है तो तो हम इसे नहीं दिखाते, हम कहाँ दिखाते हैं, सीधा बैलेंस शीट में। स्टॉक वाला एडजस्टमेंट लिखवाया था, याद है, एडजस्टमेंट में होगा, ट्रायल बैलेंस के अंदर होगा, तो उस हिसाब से, इसलिए मैंने अलग मार्कर से लिखा, जो उस पे एडजस्टमेंट होगा अलग मार्कर से लिखूँगा। अब इसका जैसे ही मैंने टोटल किया, टोटल करने के बाद हमारा क्या निकल के आएगा, to gross profit, to gross profit, ठीक है ना। और बाय चांस मान लो कि अगर बाय साइड में आएगा, आपकी क्लास एमडब्ल्यूएफ रहती है, एमडब्ल्यूएफ। चलो आ गए तो फाइनल अकाउंट तो आपका एक रहता था, तो समझ में ही आ जाएगा, बाद में हेल्प मिल जाएगा।
ट्वेल्थ की क्लास
ये इलेवेंथ के साथ चल रहा है अभी, आपका एमडब्ल्यूएफ रहता था तो कोई नहीं, फाइनल अकाउंट तो आपका बीकॉम फर्स्ट ईयर में तो पेंडिंग ही है, है ना, तो वो आप ये देख लेना, समझ में आ जाएगा आपको ये भी, ठीक है ना। तो ग्रॉस प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट के बाद यहाँ पे क्या आएगा बाय साइड में, अगर इन केस आता है तो इस साइड आ जाएगा ग्रॉस
क्या
लॉस। क्या क्वेश्चन में दोनों आ सकते हैं? या तो क्या आएगा या तो लॉस।
प्रॉफिट
अगर प्रॉफिट आया तो इस प्रॉफिट को हमें ले जाना इधर, और ये दीवार है एक तरीके से मान लो, इस दीवार के इस साइड जाओगे, इस लाइन के इस साइड जाओगे तो अकाउंट बदल जाएगा। इस लाइन के इस साइड हमने किसके लिए जगह रखा है बताओ? प्रॉफिट एंड लॉस के। तो इस ग्रॉस प्रॉफिट को उठा के कहां ले जाना है? इधर ले जाना है मुझे प्रॉफिट एंड लॉस में, क्योंकि ग्रॉस प्रॉफिट का इस्तेमाल कहां होगा? प्रॉफिट एंड, तो यहां से जो भी आएगा वो प्रॉफिट एंड लॉस में आएगा। जब प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर आएगा ये, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि हमें यहां पे इसको एड्रेस बताना है, भाई तू कहां जाएगा। ग्रॉस प्रॉफिट को एड्रेस तो पता होना चाहिए, तो एड्रेस बताएंगे ट्रांसफर, ट्रांसफर, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, टीएफ लिख देता हूं, ट्रांसफर टू कहां लेके जाएंगे? प्रॉफिट एंड, वैसे आप ना भी लिखो तो चलेगा, ठीक है ना, वैसे आप नहीं भी लिखते ना तो चलता है। बाकी आपने क्या लिखा? ग्रॉस प्रॉफिट ट्रांसफर। तो ये हमारा हिस्सा है ट्रेडिंग अकाउंट। ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर क्या है? सबसे पहले ओपनिंग, परचेज, सारे के सारे खर्चे, और ये, और ये जो ग्रॉस प्रॉफिट है ना, इसको हम उठा के सेम अमाउंट को, एरो आपने नहीं करना, मैं समझा रहा हूं, बाय साइड में लिखेंगे बाय ग्रॉस प्रॉफिट। जब भी हम एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में जंप करते हैं ना, और उसी अमाउंट के साथ, तो साइड बदल जाता है। जैसे यहां कहां था टू में, अब मैंने कहां जंप किया, पी एंड एल में गए तो कहां पहुंच गए, बाय में। अगर लॉस होगा तो बताओ किधर आना पड़ेगा, टू साइड में आना पड़ेगा।
टू में
समझ में आया? बाकी मैं सिर्फ प्रॉफिट लिख देता हूं। ये प्रॉफिट क्या, यहां पे पांच हजार है तो ये भी कितना होगा, कहीं ऐसा मत करना बदल देना इसको, ठीक है। अब इधर जो इस लाइन के नीचे है, जो इस लाइन के नीचे है, इधर पता है क्या लिखेंगे, सारा का सारा प्रॉफिट एंड लॉस है। और यहां पे आएंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंस जो कि ऑफिस के होते हैं। जैसे क्या क्या हो सकता है, जैसे हो सकता है वर्कर का सैलरी, ठीक है ना, और क्या हो सकता है, और हो सकता है रेंट, और क्या हो सकता है इंटरेस्ट ऑन लोन,
डोनेशन
सर इंटरेस्ट ऑन लोन के ऊपर स्टार बना देते हैं, इसको समझ लेते हैं, साथ के साथ समझते जाएँगे। अब इंटरेस्ट ऑन लोन इधर लिखने का मतलब है खर्चा, क्योंकि ये साइड तो सारा खर्चे का है। क्या इंटरेस्ट ऑन लोन इधर भी आ सकता है? बिल्कुल इधर भी आ सकता है, लेकिन इधर आएगा तो क्या होगा? इनकम, ठीक है ना। अब आपको सबसे पहले यह पता होना चाहिए कि लोन हमारे लिए एसेट्स कब होगा और लाइबिलिटी कब होगा। उसके पहचानने के दो तरीके हैं। या तो आपको मैंने लिखा लोन, सिर्फ लोन लिखा, तो आपको इसे क्या कंसीडर करना है पता है? लाइबिलिटी। अगर मैंने लिखा लोन फ्रॉम, तो इसे क्या मानना है? लाइबिलिटी। अगर मैंने लिखा लोन और टू, तो इसे क्या मानना है? एसेट्स मानना है, ठीक है ना, समझ में आया? तो अगर इंटरेस्ट एसेट्स वाले पे मिलेगा तब तो खर्चा नहीं है, तब क्या माना जाएगा? इनकम माना जाएगा, ठीक है ना। तो यहां पे loan on interest on loan किस पे रहेगा हमारा? लाइबिलिटी वाले का इधर आएगा और एसेट्स वाले का इस साइड आएगा। और क्या हो सकता है? डिस्काउंट। सर डिस्काउंट जो यहां लिखा है, डिस्काउंट तो बड़े सारे तरीके के होते हैं। डिस्काउंट रिसीव होता है, डिस्काउंट अलाउड होता है, ट्रेड डिस्काउंट होता है। तो ये कौन से वाला डिस्काउंट है? सबसे पहले तो ये है खर्चा, तो ये डिस्काउंट अलाउड है। क्या ट्रेड डिस्काउंट यहां आएगा? नहीं आएगा। ट्रेड डिस्काउंट का नेचर क्या है? ट्रेड डिस्काउंट तो कभी बुक्स ऑफ अकाउंट में लिखते ही नहीं है। ट्रेड डिस्काउंट तो सिर्फ दिखाने के लिए होता है, है ना। आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा गया था कि ट्रेड डिस्काउंट कहां आएगा आपका? कहीं नहीं आएगा, not show in the books of account. तो डिस्काउंट अलाउड है। और बेसिकली ये सब ना ऑफिस वाले खर्चे हैं। और क्या आ सकता है? और आ सकता है टेलीफोन का बिल, और आ सकता है कमीशन या इलेक्ट्रिसिटी बिल,
डोनेशन.
और आ सकता है आपका कमीशन, और आ सकता है डोनेशन। डोनेशन से डोनेशन भी लिख सकते हैं, उसको चैरिटी भी बोला जाता है। डोनेशन भी क्या हो गया? चैरिटी तो कर रहे हो आप, तो चैरिटीज आपको याद आया? चैरिटी का कुछ हमने सीखा भी था, गुड्स यूज में चैरिटी का इस्तेमाल किया था, फ्री सैंपल में जब देते हैं तो चैरिटी। और क्या आ सकता है? एडवर्टीजमेंट,
Bad debt.
एडवर्टीजमेंट। और आपने बोला सर यहां दिखा दो बैड डेट्स, बिल्कुल सही।
क्या इतने ही खर्चे हैं या और भी आ सकते हैं? और भी आ सकते हैं, बड़े सारे आ सकते हैं, ठीक है ना। और एक छोटा सा खर्चा जो कई बार परेशान करता है बच्चों को, लिख देता हूं, सन्ड्री, और इसको हम मिसलेनियस एक्सपेंस के नाम से भी जानते हैं। छोटे मोटे खर्चे जो भी हैं, what ever x Y Z, ये आ गया, कोई दिक्कत यहां तक। अब आ जाते हैं हम आगे। ये है हमारा सारा खर्चा। क्या कोई इनडायरेक्ट इनकम भी होता है? जी हाँ, कुछ इनकम इनडायरेक्ट भी हो सकता है, जैसे कि by rent, by rent receive, जैसे कि क्या हो सकता है हमारा रेंट रिसीव भी हो सकता है। सर अगर सिर्फ रेंट लिखा हो तो हम क्या माने, रिसीव वाला है या अलाउड वाला है? तो वहां चेक करिए डेबिट में है या फिर क्रेडिट में, समझे बात? रेंट रिसीव। और क्या आ सकता है सर? डिस्काउंट रिसीव। और क्या आ सकता है? कमीशन रिसीव। और क्या आ सकता है? इंटरेस्ट रिसीव भी आ सकता है। दस नंबर का क्वेश्चन आएगा और बीकॉम ग्रेजुएशन में तो ये पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आएगा आपका। तो और ज्यादा इनकम नहीं है, मैंने मैक्सिमम लिख दिया यहाँ पे। मैक्सिमम खर्चे और भी हो सकते हैं, लेकिन आपको कॉमन सेंस से यूज करना है कि ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर जो फैक्ट्री में होने वाले खर्चे हैं सारा कहाँ दिखा देते हैं, ट्रेडिंग में, और ऑफिस में होने वाले खर्चे को कहाँ रिकॉर्ड कर देते हैं। और जैसे ही हम इसको फिर टोटल वगैरह करेंगे, ये टोटल हो जाएगा नीचे। अब टोटल करेंगे तो यहां से टोटल मत कर देना, आपका दायरा खत्म हो गया, ये बात गई। अब आपको इसके नीचे नीचे का टोटल लेना है, ठीक है ना। इसका टोटल लिया, इसका टोटल लिया, और यहां पे जो निकल के आएगा वो आएगा नेट प्रॉफिट। अब इसको एड्रेस देना है ना, नेट प्रॉफिट को एड्रेस देना है, कहां लेके जाना है बताओ? बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट के अंदर भी कहीं पे ले जाना है, कैपिटल में। तो हम लिखेंगे net profit transfer to capital account. समझ में आई बात आप? मैं लिख नहीं रहा यहां पे, लेकिन लिखना पड़ेगा। और ये नेट प्रॉफिट यहां पे हो जाएगा प्लस नेट प्रॉफिट। लेकिन इन केस ऑफ लॉस हुआ तो, तो इधर आएगा, और अगर लॉस हुआ तो इस साइड आएगा, जिसे मैं बोलूंगा नेट लॉस। और नेट लॉस को भी एड्रेस देना पड़ेगा, कहां जाएगा ये? ये भी कैपिटल में जाएगा। तो अगर लॉस हुआ तो क्या हो जाएगा? माइनस।
ठीक है, और भी कुछ चीजें कैपिटल में से माइनस हो सकता है। याद करिए क्या माइनस हो सकता है, कौन बताएगा क्या माइनस होगा? ड्राइंग। क्या माइनस होगा? ड्राइंग माइनस होगा। अगर ड्राइंग दे रखा होगा तो माइनस होगा। और इसको फाइनली माइनस करने के बाद प्लस करने के बाद ऐसे दिखाएँगे। ठीक है, तो देखिए हमने क्या बनाया, ट्रेडिंग, ट्रेडिंग से क्या निकाला? Gross profit. ग्रॉस प्रॉफिट का इस्तेमाल कहां कर लिया हमने? प्रॉफिट एंड लॉस में। और प्रॉफिट एंड लॉस से क्या निकाला? नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट को उठा के कहां ले गए? बैलेंस शीट में। ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस बनाने के लिए कौन से खर्चे लेते हैं? इनडायरेक्ट एक्सपेंस, जो कि किससे रिलेटेड है? ऑफिस से। और ये वाला किससे रिलेटेड है हमारा? फैक्ट्री से। समझ में आई बात आपको यहां तक? अब यहां पे कुछ लाइबिलिटी भी आ सकता है, जैसे क्रेडिटर, जैसे आ सकता है बैंक ओवर ड्राफ्ट, जैसे आ सकता है आउटस्टैंडिंग। मैं यहां एक्सपेंस लिख रहा हूं, एक्सपेंस का मतलब आउटस्टैंडिंग सैलरी हो सकता है, आउटस्टैंडिंग वेजेस हो सकता है, आउटस्टैंडिंग आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल हो सकता है, कोई भी आउटस्टैंडिंग हो सकता है ना। इसके बाद और क्या आ सकता है हमारा आउटस्टैंडिंग के बाद हम बात करें तो और आ सकता है हमारा advance income, advance income. Sir और कुछ भी आ सकता है, बिल्कुल बिल्स पेबल। तो ये सारी बातें तो आपको पहले से थोड़ा बहुत पता है कि ये लाइबिलिटी है, तो जी ऑब्वियस सी बात है कहां जाएगा, लाइबिलिटी में जाएगा। यहां तक कोई दिक्कत? दूसरा साइड हमारा बच गया कौन सा? Asset side. एसेट साइड में क्या आएगा? कैश का बैलेंस आ जाएगा। और बच्चे ना कई बार बड़े परेशान हो जाते हैं, सर कैश इन हैंड है, इसको क्या करें? कैश बोल लूं चाहे मैं कैश इन हैंड बोल लूं, बात एक ही है जी। तो कैश इन हैंड भी हो सकता है, है ना। ऐसे ही बैंक भी बोला सक, जा सकता है और बैंक बैलेंस या भी बोला जा सकता है आपको, बात एक ही है। तो बैंक भी हमारे लिए क्या है? एसेट्स। और क्या हो सकता है? मशीनरी। सर और कोई भी एसेट्स होता है? बिल्कुल होता है। मशीनरी के बाद प्लांट। और कोई भी एसेट्स हो सकता है, बिल्डिंग हो सकता है। सर और कोई भी एसेट्स होता है, डेटर। और कुछ भी हो सकता है। मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, बताइए क्या है इसका full form? Bill receivable. Bill receivable को मैंने बीआर को बिल्स रिसीवेबल है। और कुछ भी हो सकता है, स्टॉक,
Accrued income.
अब देखो एक क्वेश्चन आया गुडविल, मुझे भी गुडविल लिखना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है A S twenty six, A S sir A S क्या है? 26, ये क्या करता है? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कानून बनाता है। तो ये पता है क्या बोलता है अकाउंटेंट, सावधान, गुडविल अगर सेल्फ जनरेटेड है तो मत लिखना बैलेंस शीट में, अगर सेल्फ जनरेटेड है तो बैलेंस शीट में मत लिखना, अगर खरीदा है तो लिख लेना। तो गुडविल आपको कभी भी बैलेंस शीट में देखने को नहीं, एसेट्स होता है लेकिन बैलेंस शीट में नहीं लिखता, पता है क्यों? क्योंकि ये, ये हमें मना कर देता है लिखने के लिए। लेकिन अगर मान लो खरीदा, सर गुडविल खरीदा कैसे जा सकता है? मैंने किसी कंपनी को खरीदा और कंपनी को खरीदा तो साथ के साथ उसका गुडविल भी खरीद लिया मैंने, तब हम यहां पे दिखाएंगे। अब गुडविल कैसे पता चलेंगे? मैंने बोला भाई कंपनी तू अपने सारे दुकान का सामान का रेट वेट बता कितना बनता है, सारा सामान बेचा, बोलता है 5 लाख, मैंने बोला ये ले 6 लाख और निकल जा दुकान से बाहर। तो 5 के बदले मैंने कितने दिए? 1 लाख किसके दिए? गुडविल के दिए। तो अब 1 लाख दिखाऊंगा मैं इसमें। तो वैसे यहां गुडविल आता है लेकिन ए एस ट्वेंटी सिक्स के कारण की वजह से सेल्फ जनरेटेड नहीं दिखाते। सेल्फ जनरेटेड समझते हो? जो कि टाइम के साथ व्यापार करते करते, बिजनेस करते करते अपने आप उसका नाम बन जाता है, उसको क्या बोलते हैं? Self generated. हाँ, यहां पेटेंट आ सकता है। अब बच्चे पूछेंगे सर गुडविल नहीं आया लेकिन पेटेंट कैसे आएगा? पेटेंट भी तो इंटेंजिबल है। पेटेंट पता है कैसे बनता है? जैसे मान लो कि मैंने कुछ बनाया न्यू, आपका मैंने कुछ न्यू प्रोडक्ट बनाया या कोई न्यू फॉर्मूला बनाया, तो वो मैंने बना रखा है, अब मुझे इसका रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। मैं पेटेंट ऑफिस जाऊंगा, रजिस्ट्रेशन कराऊंगा, उसको पैसे दूंगा। तो उस पेटेंट करवाने के लिए क्या मैंने कुछ पैसा दिया है? दिया है। तो इसलिए वो क्या है? एसेट्स, और यहां आएगा। समझ में आई बात आपको? इसके बाद और क्या हो सकता है? एक live stock, live stock, live stock क्या होता है बता सकते हो?
जिंदा।
हाँ, जिंदा स्टॉक कौन सा है?
मछली कुत्ता बिल्ली।
हाँ, जैसे कि जिसके लिए आपका देखा जाए तो आपने देखा होगा सर्कस वगैरह जैसे है, उनके लिए एसेट्स ही है, उनके जो जीव जंतु हैं। तो जैसे कि आप देखो यहाँ पे जो आ, चिकन वगैरह वाले हैं उनके लिए स्टॉक है, वो लाइव है, है तो वो गुड्स ही है, बेचना है उसने, तो जब तक जिंदा है तो यहां आ जाएगा और मरने के बाद कहां गया, यहां पहुंच जाएगा, ठीक है ना। तो जब तक लाइव स्टॉक, उसके बाद यहां ट्रांसफर हो जाएगा। तो ये हमारा बन गया बैलेंस शीट।
एक्रूड इनकम हो सकता है।
हाँ, एक्रूड इनकम, और आप ध्यान दें, ये जो है ना एसेट्स का टोटल लाइबिलिटी के बराबर है, वो आना चाहिए। अगर आपका एसेट्स और लाइबिलिटी यानी ये दोनों टोटल बराबर नहीं आया तो आपका आंसर गलत माना जाएगा। यानी इस चैप्टर की खास बात, आंसर आपको पता होगा एग्जाम में, कितने रुपए होंगे ये नहीं पता होगा, लेकिन एटलीस्ट ये तो पता चलेगा कि हमारा एसेट्स और लाइबिलिटी क्या हो गया, मैच हो गया। दूसरी चीज, ग्यारहवीं क्लास के बच्चे इसके अंदर सबसे ज्यादा फोन का इस्तेमाल करते हैं टोटलिंग के लिए, कैलकुलेटर का इस्तेमाल करते हैं टोटलिंग के लिए। तो वो ध्यान रखें, जिसने फोन या कैलकुलेटर से टोटल किया एग्जाम में उससे नहीं होगा ये क्वेश्चन। ये मेरी तरफ से मान लो, एक बद्दुआ ही मान लो, उससे नहीं होगा, तो इसलिए मत कर लेना कभी भी। हाँ, ग्यारहवीं के बाद जब आप कॉलेज में जाओगे ना, तो मैं बोलूंगा कैलकुलेटर यूज करो, तो क्योंकि बच्चे कर लेते हैं फटाफट फटाफट से कर लेते हैं, उसके बाद फिर पता चलता है पेपर में दो और दो छह करके आ गए वो, ठीक है ना, तो वो भूल जाते हैं सारा। तो ये करते टाइम पे कसम खा लेना, कैलकुलेटर तो हाथ नहीं लगाना। एक क्वेश्चन हो सकता है पहली बार नहीं हुआ, हो सकता है दूसरी बार नहीं हुआ, करना कुछ नहीं है, बस टोटलिंग में मिस्टेक कर सकते हो और कुछ नहीं। तो ये वाला अकाउंट ट्रेडिंग, ये पी एंड एल और ये फाइनल क्या था हमारा बैलेंस शीट। यहां तक कोई डाउट? अब हमें जो क्वेश्चन करना होगा ना, अभी हम एक क्वेश्चन भी करेंगे तो क्वेश्चन के अंदर क्या होगा, सिंपल इसमें एक क्वेश्चन फिल करेंगे बस। तो फॉर्मेट नोट करिए, नीट एंड क्लीन नोट करना है सारा ये फटाफट से।
हाँ।
बैलेंस शीट आ जाएगी। हम तो ये कर रहे हैं ना। क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम तो
झाड़ू
आपका देगा मेरा।